हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Samrat academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका मैथ का पहला चैप्टर वास्तविक संख्या जो Real Number है। अगर अभी तक आप लोगों को Real Number नहीं आपको समझ में आया है, ये चैप्टर समझ में नहीं आया है, तो आज के बाद एकदम टेंशन पूरा बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि आज के बाद ये चैप्टर आपके हाथों में रहेगा, वास्तविक संख्या है। ठीक है, एक भी क्वेश्चन आप छोड़ के आने वाले नहीं हो। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए वास्तविक संख्या Real Numbers पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको जानना जरूरी है, तभी इस प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाओगे। तो वास्तविक संख्या के जो बेसिक रूल है उसको जानना बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप लोग जब भी वास्तविक संख्या की बात आए तो एक पॉइंट तो पहला ही आपको याद होना चाहिए यूक्लिड विभाजन प्रमेय के बारे में। ठीक है, यह बात तो भाई सबके जान में बैठ जाना चाहिए कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का ये तो भाई मेन पार्ट होता है इस चैप्टर का, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा, थोड़ा सा बात करूंगा यूक्लिड विभाजन प्रमेय के बारे में और वहीं से चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है, कह रहा है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का जो होता है मेरे प्यारे विद्यार्थी, वो होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यही तो होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर होता है। और जो आर होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों वह जीरो के बराबर या बड़ा होगा, परंतु जो भाजक होता है, ठीक है, उसे क्या होता है, छोटा होता है, उसे क्या होता है, छोटा है। यहाँ पे बराबर नहीं लिखेंगे, छोटा होता है। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं, ये पॉइंट आपको एकदम याद होना चाहिए। ठीक है, ए बराबर B Q plus R, A बराबर बी क्यू प्लस आर मतलब यूक्लिड विभाजन प्रमेय का कहता है कि जो भाज्य होता है ना, भाज्य, भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणे भागफल धन शेष, धन शेष, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का भाज्य और भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। ठीक है, इतना पॉइंट आपको एकदम याद हो, नॉर्मल याद होना चाहिए। ठीक है, इतना पॉइंट तो यहाँ तक क्लियर हुआ ना। पहला यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या है, ये फार्मूला, भाज्य और भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। इसके बाद मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। इसके बाद दूसरी पॉइंट जो याद करना है आपको एलसीएम और एचसीएफ को लेकर। ठीक है, एचसीएफ और एलसीएम लोग धन पूर्णांकों के एचसीएफ तथा एलसीएम। तो जो एचसीएफ होता है मेरे प्यारे विद्यार्थी, एचसीएफ, जो एचसीएफ हम लोग निकालते हैं, एचसीएफ को हम बोलते हैं महत्तम समापवर्तक। क्या बोलते हैं, महत्तम समापवर्तक। एक पॉइंट फिक्स रहता है, यहाँ पे पूछता है एचसीएफ। महत्तम समापवर्तक क्या होता है, एक लाइन में जिक्र करना चाहूँगा महत्तम समापवर्तक का, कि संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड, मैं लिख भी देता हूँ, एक लाइन का है ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ, प्रत्येक उभयनिष्ठ, देखिए कॉमन की बात आ रही है, प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड, क्या है, अभाज्य गुणनखंड की सबसे छोटी घात, अभाज्य गुणनखंड की सबसे छोटी घात, सबसे छोटी घात का गुणनफल क्या कहलाता है? एच सी एफ कहलाता है। तो पहले आप बस नोट करते चलिए, तब अभी क्वेश्चन जस्ट कराएंगे ना, सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बस आपको ये मालूम होना चाहिए कि एच सी एफ किसे कहते हैं। एच सी एफ क्या है कि संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, जो दो संख्याओं का दिया देगा ना एच सी एफ निकालने के लिए, उन दोनों संख्याओं के हम पहले अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ देंगे, और अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ने के बाद उनमें हम लोग देखेंगे कि उनमें से उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड कौन है, कौन कॉमन मिल रहा है और सबसे छोटी घात कौन सा है। उन संख्याओं को निकालने के बाद उसका गुणनफल कर दोगे तो आपका एच सी एफ निकल जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये कहने का मतलब है, ठीक है। क्लियर हो गया ना, बताइए। और एल सी एम क्या होता है? एल सी एम, एल सी एम मेरे प्यारे विद्यार्थियों संख्याओं में संबंध, यहाँ मैं लिख देता हूँ, संख्याओं में संबंध, संख्याओं में संबंध, आराम से नोट कीजिए, आराम से पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि इस चैप्टर एकदम अच्छे तरीके से कवर करना, कवर करना हम लोगों को, ठीक है। संख्याओं में संबंध प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड, इसमें देखिए उभयनिष्ठ नहीं होता है, प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड, प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात, सबसे बड़ी घात, सबसे बड़ी घात का गुणनफल कहलाता है एलसीएम, ठीक है। क्लियर हो गया। इसमें क्या होता है कि जो दो संख्याओं के एलसीएम ज्ञात करने के लिए देगा, उन दोनों संख्याओं को पहले हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ लेंगे, और अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ने के बाद उन दोनों में हम लोग सबसे बड़ी घात का गुणनफल देखेंगे। जो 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 संख्या रहेगी उसकी बड़ी घात लेंगे और उनका गुणनफल करोगे तो एलसीएम निकल जाएगा। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो एलसीएम भी क्लियर हो जाएगा और एचसीएफ भी। ये तो बस सिर्फ इनकी परिभाषाओं के बाद जिक्र हो रहा है कि मतलब कि इस टॉपिक में है भाई, ये चीज़ हमको याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो टॉपिक में चौथा चीज़ जो जानना है वो जरूरी है, सबसे ज़्यादा अपरिमेय संख्या, इसमें रोल आएगा अपरिमेय संख्याओं का। तो अपरिमेय संख्या तो आप लोग जानते हैं भाई, कितना बार मैंने बता चुका है आप लोगों को, और आप लोगों की बातें मालूम होना चाहिए कि अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं। अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। और पी और क्यू क्या है, पूर्णांक होने चाहिए, और क्यू जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, बस इसी को हम बोलते हैं परिमेय संख्या, अरे सॉरी अपरिमेय संख्या। और दूसरा आता है परिमेय संख्या, ठीक है। तो परिमेय संख्या क्या होता है, तो सभी लोग को मालूम है परिमेय संख्या किसे कहते हैं, जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है, और क्यू बराबर जीरो नहीं होना चाहिए। अपरिमेय संख्या क्या होता है, जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिखते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाता है, अपरिमेय संख्या कहलाता है। अपरिमेय संख्या जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, नहीं लिखेंगे इस तरह उसे, और जहाँ पे पी और क्यू पूर्णांक होना चाहिए और क्यू जो है जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो परिमेय संख्या क्या है, अपरिमेय संख्या कहते हैं। अपरिमेय संख्या में क्या होता है, जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है।
और क्यू जो है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन आपका परिमेय संख्या कहलाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ, बताइए। तो परिमेय संख्या भी आपने जान लिया। इसके बाद मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको एक आता है शांत और अशांत। ठीक है, शांत आवर्ती, शांत आवर्ती की बात आता है, एक आता है अशांत आवर्ती। ये पॉइंट भी आपको आना चाहिए क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं, शांत आवर्ती और अशांत आवर्ती। शांत आवर्ती कब होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों? ठीक है, शांत आवर्ती कब होगा कि जब परिमेय संख्या यक्स बराबर पी बटे क्यू का दशमलव प्रसार शांत होगा। शांतवर्ती तब होगा जब पी बटे क्यू के रूप में कोई संख्या लिखी है, मतलब परिमेय संख्या में लिखी हुई है, और यह शांत तभी इसको कह सकते हैं हम कि जब क्यू, क्यू मतलब हर, जो क्यू है वो दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन के रूप में होगा तब। और यहाँ पे एम और एन एक ऋणात्मक पूर्णांक हैं। ठीक है, तो आपको ये मालूम चल जाना चाहिए कि शांतवर्ती कब होगा। शांतवर्ती कब होगा? जब भी पी बटे क्यू के रूप में संख्या दी रहेगी, आप उसका हर चेक करोगे, हर आपका दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन के इस रूप का होना चाहिए, तो सिंपल है कि शांतवर्ती होगा। ठीक है, क्लियर। अशांतवर्ती कब होगा? जब यह चीज़ नहीं होगा, मतलब क्यू जो होगा वो बराबर नहीं होगा दो पे पावर एम गुणे पाँच के पावर एन पर, तब यह नहीं होगा तो उसे अशांतवर्ती कहेंगे, मिल जाएगा तो उसे शांतवर्ती कहेंगे। तो इतना मतलब इतना बेसिक चीज़, मतलब सिंपल इतना बेसिक चीज़ इस चैप्टर में आपको आना ही चाहिए, इतना बेसिक चीज़। इसके बाद चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और जितना भी क्वेश्चन बनेंगे सारे एग्जाम में, जितना बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, ताकि आपको बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी फाइव परसेंट आ सके मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो चलिए देखते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, देखिए बहुविकल्पीय का पहला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है, जो कि N C E R T book से है। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और देखिए ये कह रहा है क्वेश्चन आप लोगों से एक नंबर का पूछता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुसार दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्व संख्याएं क्यू और आर विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जबकि आर निम्न को संतुष्ट करता है। चारों में से बताना है कि आर का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, तो मेरे प्यारे मित्र इसलिए तो अभी जस्ट हम लोग पढ़ के अभी आए हैं कि क्या होगा जब हमारा ए बराबर बी क्यू प्लस आर है और ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्व संख्याएं जो कि क्यू और आर क्या विद्यमान है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर है, तो निम्न जो आर है निम्न को संतुष्ट करता है। इन चारों में से कौन? तभी जस्ट मैं बताऊं कि जो आर होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये क्या होगा, आर या तो ज़ीरो होगा या तो ज़ीरो के बराबर हो सकता है, परंतु भाजक से छोटा होता है बी से। तो ऐसा क्या बनना है कंडीशन, ऑप्शन सी। और शुरू में भी डिस्कस मैंने किया था, ठीक है, ऑप्शन सी बन जाएगा कि जो आर होगा या तो जीरो होगा या तो जीरो से बराबर होगा, परंतु भाजक से क्या होगा, छोटा होगा, ठीक है, ये चीज़ कह रहा है। तो क्लियर हो गया ना, जब भी इस तरह आएगा तो ऑप्शन सी मार दीजिएगा, ठीक है, कि जीरो से बड़ा या बराबर होना चाहिए आर, लेकिन बी से छोटा होता भाजक से छोटा होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन नंबर पहला आपको क्लियर एकदम एकदम क्लियर होना चाहिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ेंगे। देखिए पहले छोटे छोटे क्वेश्चन करेंगे, एक एक दो दो नंबर के, फिर चार नंबर के, फिर छः नंबर के, सभी कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहिए ना, मजा आएगा आपको। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को, देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है। कह रहा है कि यदि पैंसठ और एक सौ सत्रह के एच सी एफ को इतना के रूप में व्यक्त किया जाए तो एम का मान होगा। मतलब सिंपल कह रहा है कि पैंसठ और एक सौ सत्रह का एलसीएम निकालिए, अरे H C F, H C F निकालने के बाद इसके बराबर कर दीजिए और एम का वैल्यू पूछा है। तो सिंपल है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हल होगा यहाँ पे, हल इसका देख लेते हैं। तो हल होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पहले पैंसठ का और एक सौ सत्रह का एलसीएम निकालेंगे। पैंसठ को आपका लिख सो तो पाँच गुणे तेरह के रूप में टूट जाएगा, तेरह पाँच पैंसठ। एक सौ सत्रह को किस रूप में लिख सकते हैं वो, तो एक सौ सत्रह पहले तीन से कटेगा, ठीक है, तीन से कटेगा कितना बार में, तीन गुणे तीन गुणे तेरह इस रूप में टूटेगा। अब आपको कैसे हो गया, तो भाई सिंपल है, अब मैं तो जानता हूँ, निकाल दिया, आप निकाल दीजिएगा यहाँ से। तीन से जाएगा तो कितना हो जाएगा, तीन कहाँ जाएगा जी, पाँच से ना जाएगा, पाँच से जाएगा कितना बार में, तेरह पाँच पैंसठ, फिर तेरह से कटेगा, मतलब पाँच गुणे तेरह, तो पाँच गुणे तेरह हो गया। इसी तरह एक सौ सत्रह किससे जाएगा, तीन से, तो कितना तीन तरीके नौ और तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से तीन एकम तीन, तीन तरीके नौ, फिर तेरह से कट जाएगा। तो वही चीज़ तो लिखा हूँ, तीन गुणे तीन गुणे तेरह। जब ऐसे हो गया तो आपको निकालना है एच सी एफ। मेरे प्यारे विद्यार्थी, अब S C F, S C F मैंने क्या बताया था, देखिए एच सी एफ मैंने बताया था कि संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल। मतलब इन दोनों में देखेंगे कॉमन कौन मिल रहा है, ठीक है, इन दोनों में क्या देखेंगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कॉमन कौन चीज़ मिल रहा है, तो कॉमन आपका तेरह इसमें भी है, तेरह इसमें भी है, और तो कोई कॉमन नहीं मिल रहा है ना, नहीं, तो जो कॉमन मिल रहा है उसकी छोटी घात, तो तेरह सबसे छोटी घात है, तो तेरह ही लेंगे ना। तो पैंसठ और एक सौ सत्रह का जो एच सी एफ आया मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कितना आ गया, तेरह। अब कह रहा ना कि यदि पैंसठ और एक सौ सत्रह की एच सी एफ को इतना के रूप में व्यक्त कीजिए, मतलब जो तेरह है वो इतना के बराबर है, मतलब कि हो जाएगा पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह बराबर क्या, तेरह कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा पैंसठ एम बराबर तेरह, अब माइनस एक सौ सत्रह उधर जाएगा तो प्लस एक सौ सत्रह में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका पैंसठ एम बराबर सात और तीन दस, एक एक दो एक तीन और एक तो ऐसे ही रहेगा, एक सौ तीस, ठीक है। तो एम बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ तीस बटे पैंसठ, और पैंसठ दूना के एक सौ तीस होता है, तो एम बराबर क्या हो जाएगा दो। ये पहले पूछा था कि एम का मान ज्ञात कीजिए तो एम बराबर दो आ जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो बेहिचक आपको तुरंत ही करना है, इन दोनों को एचसीएफ निकाल के उस संख्या के बराबर कर दीजिए। आपका एक्स का पी का जो भी यहाँ पे हमको निकालना है, जो भी वैल्यू पूछेगा निकल जाएगा यहाँ से। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा भी यहाँ पे क्लियर हो गया। तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए एक नंबर के लिए छोटा क्वेश्चन आ गया, इसको कर लेते हैं कि यदि दिया है यहाँ पे कि ए बराबर दो पे पावर दो गुणे तीन पे पावर तीन गुणे पाँच पे पावर चार दे चुका है, और कह रहा है कि बी बराबर दे चुका है दो गुणे तीन गुणे तीन पे पावर दो गुणे पाँच दे चुका है, और कह रहा है कि ए और बी जो दो संख्या है इसका हमको एच सी एफ ज्ञात कीजिए। मतलब आगे से अभाज्य गुणनखंड के रूप में दे चुका है, सिर्फ एच सी एफ ज्ञात करना है। तो एच सी एफ क्या होता है कि देखेंगे कॉमन कौन मिल रहा है उसकी छोटी घात, तो दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, ठीक है, दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, लेकिन दो की सबसे छोटी घात क्या है, दो पे पावर दो, तो दो पे पावर दो ले लोगे। इसके बाद तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, लेकिन तीन पर सबसे छोटी पावर क्या है, तीन पे पावर दो, तो तीन पे पावर दो ले लोगे। पाँच इसमें भी है, पाँच इसमें भी है, लेकिन पाँच की सबसे छोटी घात पाँच पे पावर एक है तो उसको लोगे। तो दो पे दो को मतलब चार, तीन का स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा नौ, पाँच पे एक पावर मतलब पाँच, ठीक है, तो हो जाएगा कितना, पाँच को बीस गुणे नौ कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। बात खत्म। मतलब ए और बी दो संख्याओं का एच सी एफ कितना आ गया, एक सौ अस्सी आ गया मेरे प्यारे विद्यार्थी, ये हो गया आंसर। तो एक बार क्या होता है ना कि आपको खोल के पूरा अभाज्य गुणनखंड दे देता है और पूछता है कि एच सी एफ ज्ञात कीजिए, तो आप इस प्रकार लगा पाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। आई होप आपको क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर तीसरा। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर पूछता है एग्जाम में, एक नंबर का बिल्कुल पूछता है, ठीक है। तो जितने प्रकार क्वेश्चन बनते हैं बोर्ड एग्जाम में सारे क्वेश्चन करने वाला। देखिए लिखा है कि निम्न में से कौन सा सअभाज्य है, क्या पूछा है, सअभाज्य संख्याओं का युग्म है। चार ऑप्शन दिया रहेगा और कहेगा कि बताइए सअभाज्य संख्याओं का युग्म क्या है। तो मैं थोड़ा सा बस डिस्कस हल्का सा करना चाहूँगा सअभाज्य संख्या के बारे में, तब तक जानबे नहीं करेंगे सअभाज्य संख्या क्या होता है तो कैसे बताओगे। सअभाज्य संख्या का युग्म का मतलब ये चीज़ होता है कि इन दोनों का जो एच सी एफ है, एच सी एफ हमेशा एक आना चाहिए तभी होगा, ठीक है। तो चौदह और पैंतीस का एच सी एफ अगर एक आ जाएगा तो ये आपका सभाज्य संख्याओं का युग्म हो जाएगा। अट्ठारह और पच्चीस का आ जाएगा तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो पहले आप बारी बारी से आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है, बारी बारी से क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। लेकिन तो मैं बारी बारी से चेक करके नहीं बता रहा हूँ, डायरेक्ट बता देता हूँ कौन है इसमें। तो आपका बी जो है यही आपका सभाज्य संख्याओं का युग्म है, ठीक है, डायरेक्ट मैं बता दे रहा हूँ। इस तरह हल करेंगे बारी बारी तो समय लगेगा, लेकिन आप लोग एग्जाम में हल कीजिएगा बारी बारी से, ये नहीं कि ऐसे ही बी मार दीजिएगा, कोई जरूरी नहीं है कि बी ही रहेगा, कोई दूसरा देगा, लेकिन इस क्वेश्चन में बी ही है। अब कैसे है तो देख लीजिए, अट्ठारह और पच्चीस का एच सी एफ एक आएगा, कैसे, तो अट्ठारह और पच्चीस में बड़ा कौन है, पच्चीस बड़ा है, तो हम पच्चीस में किसका भाग देंगे, अट्ठारह के देंगे, तो अट्ठारह कम अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह पच्चीस में से अट्ठारह गया तो सात बच जाएगा, फिर इसमें आप अट्ठारह का भाग देंगे तो सात दूनी के चौदह, फिर यहाँ से चार बच जाएगा, फिर चार का भाग सात में दोगे तो चार एकम चार हो जाएगा, यहाँ से बच जाएगा तीन, फिर तीन का भाग चार में दोगे तो फिर हो जाएगा तीन एकम तीन, फिर एक आएगा, फिर एक का भाग तीन में दोगे तो एक तीन आई तीन। देखिए किससे कट रहा है, एक से कट रहा है, इसलिए अठारह और पच्चीस का जो एच सी एफ होगा वो एक आ गया। मैं बताया हूँ कि जिसका एच सी एफ एक आ जाएगा दो संख्याओं का, वही आपका सभाज्य संख्याओं का युग्म कहलाएगा।
तो इसलिए ऑप्शन बी सही हो गया, बात खत्म। तो इस प्रकार के पहला प्रश्न क्वेश्चन जो है बहुत महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्लियर हो गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों अच्छे तरीके से ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों बहुत ही ज़्यादा छोटा क्वेश्चन मैं ले लिया हूँ क्योंकि पूछा था इसलिए मैं ले लिया हूँ कि पंद्रह, अट्ठारह और चौबीस का लस ज्ञात कीजिए। तो देखिए सबसे पहले तीनों का अलग अलग एलसीएम निकालोगे। पंद्रह के आप क्या लिख सकते हो, तीन गुणे पाँच लिख सकते हो, बिल्कुल डायरेक्ट कर लीजिए। अट्ठारह के क्या लिख सकते हो, दो नौ अट्ठारह, तो दो गुणे तीन गुणे तीन लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों अठारह को, ठीक है, लिख सकते हो कि नहीं। और दो नहीं एक दो और रहेगा ना इस तरह, दो दूनी के चार, ठीक है, और दो तीन छः अठारह, एक यहाँ दो रहेगा, सिर्फ ये रहेगा, दो तीन छः और छः अट्ठारह, आप इस तरह लिख सकते हो, ठीक है। इसका मतलब देखिए तीन गुणे पाँच का मतलब कि तीन पे पावर एक गुणे पाँच पे पावर एक लिख सकते हो। इसका मतलब कि दो एक ही आया तो दो पे पावर एक, यहाँ पे तीन दो बार आया तो तीन पे पावर दो लिख सकते हो। इसी प्रकार चौबीस को क्या लिखो, दो से कटाओगे तो फिर बारह आ जाएगा, बारह को दो से कटाओगे तो छः आएगा, फिर दो से कटाओगे तो तीन आएगा, फिर तीन से कट जाएगा। मैं डायरेक्ट कटा दे रहा हूँ, ठीक है। तो हो जाएगा दो पे पावर तीन गुणे तीन, देखिए वही तो आएगा, दो दूनी की चार दूनी चार चौबीस, चौबीस, मैं डायरेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है। अब हमको ज्ञात करना है एलसीएम। एलसीएम में मैंने बताया था मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जो मिले चाहे ना मिले, हमें अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात लेनी पड़ती है, सबसे बड़ी घात। तो इसमें अभाज्य जो संख्या है दो है, तीन है और पाँच, यही तीन संख्या तो दिखाई दे रही है, इन्हीं तीनों संख्या की सबसे बड़ी घात लेना है। तो दो की सबसे बड़ी घात क्या है, दो पे पावर तीन, तो दो पे पावर तीन ले लोगे। इसके बाद तीन की सबसे बड़ी घात क्या है, तीन की सबसे बड़ी घात तीन पे पावर दो है। इसके बाद पाँच पे सबसे बड़ी घात पाँच पे पावर एक है, बस ये हो गया, सबसे बड़ी घात ले लिया आपने। दो पे पावर तीन का मतलब क्या होता है, आठ, तीन पे पावर दो का मतलब क्या होता है नौ, और गुणे पाँच पे पावर एक मतलब पाँच, तो कितना हो जाएगा आठ पाँच चालीस गुणे नौ, चार नवा छत्तीस, तीन सौ साठ आ जाएगा इसका एलसीएम आ जाएगा, बात खत्म। तो इस प्रकार मेरे प्यारे विद्यार्थियों हम लोग एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा प्रश्न नंबर पाँचवा। चलिए प्रश्न नंबर छठवें की तरफ बढ़ते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, बहुत ही ज़्यादा प्यारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स ये कह रहा है कि एक संख्या को जब आप तिहत्तर से भाग दिया जाता है तो भागफल चौंतीस तथा शेषफल तेईस प्राप्त होता है, तो संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। तो क्या करना है, संख्या ज्ञात करना है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों कह रहा है कि एक संख्या को जब तिहत्तर से भाग दिया जाता है, ठीक है, तिहत्तर से भाग देने का मतलब कि यहाँ भाजक, भाजक आपको आगे से दे चुका है, भाजक कितना है, तिहत्तर है, ठीक है। तो भागफल चौंतीस, भागफल चौंतीस तथा शेष दे चुका है, शेष कितना है, शेषफल आपका तेईस है। तो संख्या ज्ञात करने के लिए बोला है, संख्या मतलब कि क्या, हमें भाजक, भाज्य ज्ञात करने के लिए बोला है। तो सिंपल हम लोग जानते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का द्वारा कि भाज्य क्या होता है, अभी मैंने डिस्कस किया था शुरू में, भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुणे भागफल, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल और धन शेषफल, यही तो होता है। तो बस आपको रखना तो है वैल्यू, तो क्या हो जाएगा, भाजक आपका तिहत्तर और गुणे भागफल कितना हो जाएगा चौंतीस और धन शेषफल आपका तेईस, जोड़ दीजिए तो बन जाएगा। तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थी कितना, तिहत्तर गुणा चौंतीस में करोगे तो हो जाएगा दो हज़ार चार सौ बयासी और प्लस इसमें तेईस आप जोड़ देते हो तो हो जाएगा दो हज़ार पाँच सौ पाँच हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया आपका अभीष्ट संख्या मतलब भाज्य निकल गया। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आप आसानी से कर पाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स क्लियर हो गया और नो डाउट आपको होना चाहिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में। इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ और उसको हल करेंगे। चलिए तो देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों की एक संख्या दे देगा, कहेगा इसको कि अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़िए। जैसे 140 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए, एक प्रश्न आता है इस प्रकार के। ठीक है, कोई भी दे देगा नंबर आपको, कहेगा कि उसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़िए। तो अभाज्य गुणनखंड रूप कैसे टूटता है, एलसीएम लेते हैं तभी तो टूटता है। तो 140 का एलसीएम ले लीजिएगा, सिंपल हल हो जाएगा। दो से कटाओगे तो सत्तर बार में कट जाएगा, दो से कटाओगे तो पैंतीस बार में कट जाएगा। ठीक है, इसके बाद किससे कटाओगे, पाँच से कटाओगे तो पाँच सात पैंतीस, फिर सात से कटाओगे तो मेरे प्यारे विद्यार्थी हो गया। 140 को कैसे लिख पाओगे, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, ऐसे तो लिख पाओगे। और अभाज्य गुणनखंड के रूप में तो ऐसे ही लिखा जाता है, एक सौ चालीस बराबर दो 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 बार तो दो पे पावर दो लिख दोगे, फिर पाँच एक बार है तो पाँच पे पावर एक गुणे सात एक बार है तो सात पे पावर एक, यही तो आपका अभाज्य गुणनखंड के रूप में टूट गया। तो एक प्रश्न आता है, इससे संख्या दे देता है, कहता है कि अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए, तो आप इस तरह इसको क्या कर पाओगे, व्यक्त कर पाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। तो चलिए question number seven clear, question number eight की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का फार्मूला मैंने शुरू में बताना भूल गया था, लेकिन बता देता हूँ। इससे एक क्वेश्चन बनता है, जैसे लिखा है यहाँ पे कि दो संख्याओं का एच सी एफ तेईस और एल सी एम चौदह सौ उनचास है, यदि इनमें से एक संख्या एक सौ इकसठ है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो एक फार्मूला होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों में बताना भूल गया था आप लोगों को, और जस्ट यही बता देता हूँ कि दो संख्याओं का गुणनफल, अगर पहली संख्या और गुणे दूसरी संख्या, तो दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है वो एल सी एम गुणे एच सी एफ के क्या होता है, बराबर होता है। दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है एल सी एम और एच सी एफ के बराबर होता है। ठीक है, यहाँ से अगर आप पहली संख्या निकालना चाहोगे तो क्या हो जाएगा, एल सी एम गुणे एल सी एफ बटे में दूसरी संख्या गुणा में तो दूसरी संख्या जाएगा तो इधर भाग में हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ से बहुत सारी चीज़ें निकल जाएंगी। यहाँ से अगर कोई दूसरा संख्या निकालना चाहेगा तो क्या होगा, दूसरी संख्या बराबर हो जाएगा एल सी एम गुणे क्या हो जाएगा एच सी एफ और बटे में पहली संख्या जो गुणा में उधर जाएगा तो पहली संख्या भाग में हो जाएगा। तो यहाँ से दूसरी संख्या भी निकाल पाओगे। अगर एल सी एम निकालना चाहोगे कि सिर्फ एल सी एम बताइए तो एल सी एम क्या हो जाएगा, इधर आपका पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या ऐसे ही रहेगा, जो एच सी एफ इधर गुणा में उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो इस इससे आप एल सी एम भी कैलकुलेट कर पाओगे और इससे आप एच सी एफ भी कैलकुलेट कर पाओगे। एच सी एफ निकालना होगा तो क्या होगा, एच सी एफ बराबर क्या होगा, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या और बटे में क्या हो जाएगा, एल सी एम हो जाएगा। तो इससे आपका एच सी एफ भी निकल जाएगा। तो ये कई फार्मूले से चार चीज़ें निकाली जा सकती हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, चारों को मैंने यहाँ बोल दिया। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है कि दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। एच सी एफ आपको दे चुका है, एल सी एम आपको दे चुका है और दो संख्या का आपका दोनों संख्या भी दे चुका है। पहली संख्या तेईस, दूसरी संख्या कितना है यहाँ पे एक सौ इकसठ, ठीक है, और इसका एलसीएम एचसीएफ दे चुका है। तो देखिए निकाल लेंगे आराम से। क्या लिखा है, दो संख्याओं का एचसीएफ, एचसीएफ कितना दे रखा है यहाँ पे, जो जो चीज़ दिया लिखिए, एचसीएफ दे रखा है तेईस, एलसीएम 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 कितना दे रखा है चौदह सौ उनचास। इनमें से एक संख्या, एक संख्या एक सौ इकसठ दे चुका है, तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या के लिए ये वाला फार्मूला लगाएंगे, दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या कैसे निकलेगा, एलसीएम, एलसीएम मतलब क्या है चौदह सौ उनचास गुणे एचसीएफ कितना तेईस बटे में पहली संख्या कितना है एक सौ इकसठ है, सिंपल। तब इतना आ गया तो अब सिंपल ही आपका हल हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। तो कितना बच जाएगा, नौ से घटाइए, एक सौ इकसठ है नवा चौदह सौ उनचास होता है, तो दूसरी संख्या बराबर क्या हो जाएगा नौ गुणे तेईस, तो हो जाएगा नौ त्रिस सत्ताईस हासिल लगा दो नौ दो अठारह दो बीस, दो सौ सात, दो सौ सात आपकी दूसरी संख्या आ जाएगी। तो यह फार्मूला, इतना मेथड आपको याद है फार्मूला, तो यहाँ से आप L C S F calculate कर दोगे, एल सी एम कैलकुलेट कर दोगे, दूसरी संख्या कैलकुलेट कर दोगे, पहली संख्या कैलकुलेट कर दोगे, ठीक है। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर आठवां बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोगों के लिए जरूर से इसको अच्छे तरीके से रिवाइज कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां क्लियर, तो क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए जिसकी बात कर रहे थे सेम वही बात आ गया। क्या है कि दिया है कि एच सी एफ दो संख्याओं का अट्ठारह, तो इन्हीं दोनों संख्याओं का आपको क्या ज्ञात करना है, एलसीएम ज्ञात करना है। तो सिंपल हो गया ना। एलसीएम ज्ञात करने के लिए मैं फार्मूला क्या बताया था कि एलसीएम कब ज्ञात होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बाट में क्या होता है एचसीएफ, इसी से आपका एलसीएम निकलता है। तो एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा, दोनों संख्या, दोनों संख्या, एक संख्या आपको दो सौ बावन दिया है और गुणे दूसरी संख्या कितना दिया है पाँच सौ चौरानवे दिया है, बस हो गया। और बटे में एचसीएफ कितना है आपका, तो एचसीएफ आपका अट्ठारह दे चुका है। इसके बाद आपको क्या कर देना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैलकुलेट कर देना है, ठीक है। तो कैलकुलेट कीजिए कितना हो जाएगा, अट्ठारह एकम अट्ठारह और सात बज जाएगा बहत्तर, तो अठारह चौक बहत्तर, चौदह बार में कट जाएगा। तो एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा, चौदह गुणे पाँच सौ चौरानवे, और इसका गुणा करोगे मेरे प्यारे विद्यार्थी तो आएगा आठ हज़ार तीन सौ सोलह आएगा, ठीक है। ये हो गया आपका एलसीएम। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी फार्मूला आपको याद है, कंसेप्ट क्लियर है, तो सारे प्रश्न आप इसको करके चले आओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। प्रश्न नंबर दसवां बात कर लेते हैं, यहीं डायरेक्ट लिख लेता हूँ। प्रश्न नंबर दसवां, उसे एक क्वेश्चन आता है एक नंबर का, जैसे कोई दो संख्या दे देगा, जैसे एक सौ अड़तालीस बटे एक सौ पचासी दे दिया, का सरलतम रूप पूछेगा, क्या सरलतम रूप। अब देखिए सरलतम रूप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, बहुत ज़बरदस्त। सरलतम रूप मतलब कि उसको काटते जाइए काटते जाइए, इतना काटिए कि जब तक कटे तब तक कटाइए, ठीक है, उसी को सरलतम रूप बोलते हैं। जैसे दस बटा अगर मैं बीस दे देता हूँ तो इसको सरलतम रूप क्या होगा, दस से कम दस, दस दो एक बटा दो, अब इसके बाद तो कटेगा नहीं, तो इसका सरलतम रूप इस तरह निकाला जाता है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए सरलतम रूप पूछता है, जैसे दे दिया एक सौ अड़तालीस बटे एक सौ पचासी का सरलतम रूप, तो एक मेथड होता है सरलतम रूप निकालने का कि सबसे पहले आप क्या कीजिए कि इन दोनों संख्याओं का एचसीएफ ले लीजिए, और एचसीएफ लेने के बाद ऊपर नीचे भाग दे देंगे, वो डायरेक्ट आपका सरलतम रूप ही निकलता है। तो आपको करना पड़ेगा कि एक सौ अड़तालीस का और एक सौ कितना है पचासी का एच सी एफ ज्ञात करोगे। तो चलिए एच सी एफ कैसे ज्ञात होगा, इसमें बड़ा कौन है एक सौ पचासी, तो एक सौ पचासी में आप भाग दो दीजिए एक सौ अड़तालीस का, कितना जाएगा एक बार एक सौ अड़तालीस, कितना हो जाएगा आठ सात पंद्रह सात, यहाँ पर हो जाएगा सात में से चार गया तो तीन, सैंतीस, फिर सैंतीस के भाग दोगे एक सौ अड़तालीस बार में, और एक सौ अड़तालीस में तो कितना जाएगा सात चौक अट्ठाईस चार बार, मतलब सैंतीस चौक को एक सौ अड़तालीस ही होता है कैंसिल, मतलब इसका एच सी एफ कितना आ गया सैंतीस, और एच सी एफ सैंतीस आ गया ना, तो ऊपर भी सैंतीस से भाग दे दीजिए और नीचे सैंतीस से भाग दीजिए, डायरेक्ट आपका सरलतम रूप ही निकल जाएगा। तो सैंतीस चौक को कितना होता है एक सौ अड़तालीस और सैंतीस पाँच एक सौ पचासी होता है, मतलब चार बटे पाँच, और चार बटे पाँच ही सरलतम रूप है, क्यों, क्योंकि ये लास्ट इसके बाद कटेगा ही नहीं, तो आपका सरलतम रूप निकल जाएगा। तो जब भी कोई दो परिमेय जैसे पी बटे क्यू के रूप में कोई संख्या दे और कहे कि सरलतम रूप निकालिए, तो इन दोनों का पहले आप एच सी एफ निकाल लो और एच सी एफ निकालने के बाद भाग दे दो, डायरेक्ट आपका सरलतम रूप ही निकल के आ जाएगा। इसके बाद कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आई होप आपको क्वेश्चन नंबर टेन क्लियर हो गया होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन क्लियर, क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए question number eleven, question number eleven कह रहा है कि बिना वास्तविक भाजन किए दर्शाई कि परिमेय संख्या सत्रह बटा नब्बे अशांतवर्ती है। कह रहा है कि बिना भाग दिए हुए बताइए कि सत्रह बटा जो नब्बे है वो अशांतवर्ती है। अशांतवर्ती होने का मतलब कि दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर जो एन है, ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये जो है यह क्यों नहीं होना चाहिए, मतलब कि क्यू का मतलब कि इसका जो हर नब्बे है वह दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन के रूप का नहीं होना चाहिए, ठीक है, तभी आपका अशांत होगा, नहीं तो अगर इतना आ जाएगा तो आपका शांत हो जाएगा। तो चलिए बिना भाग किए देख लेते हैं। तो सत्रह बटा नब्बे, सत्रह बटा नब्बे में आपका हर क्या है नब्बे, तो इसी नब्बे को हमें देखना है। नब्बे को अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ोगे तो कैसे हो जाएगा, एलसीएम ले लोगे तो टूट जाएगा ना, दो से कटाओगे तो पैंतालीस बार में कट जाएगा, तीन से कटाओगे तो पंद्रह बार में कट जाएगा, फिर तीन से कटाओ पाँच बार में कट जाएगा, फिर पाँच से कटाओ एक बार में, मतलब नब्बे को आप क्या लिख सकते हो, दो गुणे तीन, दो पर आया तो तीन पे पावर दो लिख सकते हो और इंटू पाँच, इस तरह आप अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ सकते हो उसको, ठीक है। टूट गया, अब ये टूट गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो अब देखिए ये हो गया सत्रह बटा नब्बे, ठीक है, सत्रह बटा नब्बे को मैंने सत्रह तो ऊपर हो गया, नब्बे को मैंने दो गुणे तीन पे पावर दो गुणे पाँच के रूप में तोड़ दिया। अब इसका हर देखना है कि क्या हर दो पे पावर पाँच गुणे और दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन के रूप का है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे दो पे पावर एक ये तो मिल जा रहा है, इसी तरह पाँच पे पावर एन ये भी मिल जा रहा है, लेकिन ये तीन कहाँ से आ गया। हमें बस हर इतना होना चाहिए, हर सिर्फ दो पे पावर पाँच गुणे पाँच पे पावर एन का रूप होना चाहिए, बीच में कोई संख्या नहीं आना चाहिए। तो हालांकि दो पे पावर पाँच तो है, पाँच पे पावर एन भी है, लेकिन तीन पे पावर दो कहाँ से आ गया। तो भाई जाहिर सी बात है कि ये क्या होगा, अशांत होगा। क्या होगा, अशांत होगा, क्योंकि यह इस रूप का नहीं हो रहा। तब इस रूप का नहीं होगा तो इसलिए आप सिंपल कर दोगे सत्रह बटा नब्बे जो होगा वह अशांतवर्ती होगा।
अशांत आवर्ती। तो सिंपल है। तो इस प्रकार के व्यक्ति मेरे प्यारे विद्यार्थी पूछता है क्वेश्चन जो कि आप छोड़ के आने वाले नहीं हो आज के बाद, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह क्लियर हो गया ना। प्रश्न नंबर बारह की तरफ बढ़ चलते हैं, उसको देख लीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। इस प्रकार क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में आपके कि जीरो पॉइंट वन सिक्स पे बार को सरलतम रूप में व्यक्त कीजिए, ठीक है। इसको किसमें व्यक्त करना है, सरलतम भिन्न के रूप में, सॉरी यहाँ भिन्न होता है, सरलतम भिन्न, भिन्न के रूप में बदलना। भिन्न क्या होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तो भिन्न भी आपका पी बटे क्यू के रूप में ही होता है। जो परिमेय संख्या होता है ना उसी को भिन्न कहते हैं, पी बटे क्यू, लेकिन भिन्न ऋणात्मक नहीं होती बस, ठीक है। तो इसे हमें भिन्न के रूप में लिखना है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस प्रकार लिखेंगे। तो लिखेंगे माना इसे एक्स मान लेंगे कि एक्स बराबर दिया आपका जीरो पॉइंट वन सिक्स पे बार, ठीक है। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, zero point one six six को बार मतलब कि सिक्स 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 इस तरह आता रहेगा, ठीक है। समीकरण पहला हो गया। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए ध्यान से एक चीज़ कर देंगे यहाँ पे। सबसे पहले हम ये करेंगे कि दस से गुणा कर देंगे। अब दस कैसे, जैसे एक अंक पे बारह है ना, तो पहले एक लिखेंगे, फिर एक अंक पे बारह तो जीरो लिखोगे, दस, दस का गुणा कर दो दोनों तरफ, तो इधर हो जाएगा दस एक्स, दस का गुणा करोगे तो दशमलव एक इधर आ जाएगा, तो हो जाएगा one point six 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 dot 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 ऐसे चलेगा। समीकरण दूसरा हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर मेरे प्यारे विद्यार्थी इस दशमलव के एक मानोगे, और एक दो संख्या दिया तो दो जीरो बढ़ा दोगे, मतलब कितना हो जाएगा आपका सौ। आप सौ का गुणा कर दोगे तो इसमें सौ का समीकरण प्रारंभ करोगे तो हो जाएगा सौ एक्स बराबर, और इसमें सौ का गुणा करोगे तो क्या होगा, ये दो अंक इधर आ जाएगा तो हो जाएगा सोलह दशमलव छः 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 डॉट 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 डॉट, मतलब एक छः और लेके चल जाएगा, मतलब कितना भी ले चलते हैं छः छः चलते रहेगा। ये समीकरण तीसरा हो गया। अब यहाँ पे सिंपल करना है कि समीकरण दो को तीन में से घटाने पे, समीकरण दो को तीन में से घटाने पे, तो समीकरण तीसरा क्या आपका है, सौ एक्स बराबर सोलह दशमलव छः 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 डॉट डॉट, ये समीकरण तीसरा में से दूसरा घटा दीजिए, दूसरा क्या आपका दस एक्स बराबर one point six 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 dot dot dot, समीकरण दूसरा घटाइए, घटाएंगे तो सौ एक्स में से दस एक्स जाएगा तो कितना बचेगा नब्बे एक्स बराबर, देखिए दशमलव के बाद छः छः है, ये भी दशमलव के बाद छः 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 है, तो यहाँ से दशमलव के बाद छः छः सारी संख्या कट जाएगी, बच जाएगा सोलह, सोलह माइनस एक पंद्रह, ठीक है। अब एक्स बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह बटे नब्बे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा एक्स बराबर पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह छः नब्बे, मतलब एक बटे छः, तो एक बटे छः आपका भिन्न के रूप में चेंज हो गया कि नहीं, बिल्कुल हो गया, मतलब जीरो पॉइंट वन सिक्स को मैंने भिन्न के रूप में एक बटे छः लिख सकता हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आते हैं तो आप बहुत आसानी से कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पे अच्छे तरीके से क्लियर होता हुआ, क्वेश्चन नंबर बारह अगर क्लियर हो गया है तो क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ बढ़ चलते हैं और उसे देखते हैं।
चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है, कि संख्याओं सोलह सौ छप्पन और चार हज़ार पच्चीस का मसा मतलब एच सी एफ ज्ञात कीजिए यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी इसको देख लेते हैं। दिया है आपका सोलह सौ छप्पन और चार हज़ार पच्चीस का एच सी एफ ज्ञात करना है, तो एच सी एफ मतलब मसा ज्ञात करना है। तो इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या है? सबसे बड़ी संख्या है चार हज़ार पच्चीस। इधर रफ साइड में लिखेंगे और इधर आप लोगों को जैसे फेयर पर लिखा जाता है वैसे लिखना है। तो रफ आपको करना है कि मतलब हम क्या करेंगे, सबसे पहले चार हज़ार पच्चीस में भाग देंगे किसका, सोलह सौ छप्पन का भाग दे देंगे, ठीक है। तो सोलह सौ छप्पन का भाग दोगे तो दो बार जाएगा, तो कितना हो जाएगा, छः दूनी के बारह, पाँच दूनी के दस, एक ग्यारह, और छः दूनी के बारह एक तेरह, ठीक है, और दो एकम दो एक तीन, कितना हो जाएगा तेरह सौ बारह। तेरह सौ बारह घटाओगे तो पाँच में से दो जाएगा तो तीन, दो में से एक जाएगा तो एक, यहाँ से लेगा तो दस, दस में से तीन गया तो सात, यहाँ से तीन से तीन कैंसिल, मतलब इतना आ जाएगा। अब इतना में हम लगाएंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय से लिखेंगे यहाँ पे, तो लिखिए यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। अब यूक्लिड विभाजन प्रमेय का कहता है कि भाज्य बराबर, तो भाज्य क्या है यहाँ पे चार हज़ार पच्चीस, भाज्य बराबर भाजक, भाजक क्या है सोलह सौ छप्पन इंटू भागफल कितना है दो, धन शेषफल कितना है सात सौ तेरह। यहाँ पे आर, आर मतलब शेषफल लिखना है, शेषफल जो अभी जीरो के बराबर नहीं है, मतलब शेषफल अभी जीरो नहीं आया ये लिखना है। अब हम क्या करेंगे कि सात सौ तेरह का भाग किस में देंगे, सोलह सौ छप्पन में। भाग जाएगी कितनी बार, दो बार, तीन दूनी के छः, दो एकम दो और सात दूनी के चौदह, तो छः में से छः गया तो जीरो, पाँच में से दो गया तो तीन, छः में से चार गया तो दो, कैंसिल। अब इतना फिर लगाओगे तो अब यहाँ पे भाजक क्या हो जाएगा सोलह सौ छप्पन, तो सोलह सौ छप्पन बराबर भाजक कितना हो जाएगा सात सौ तेरह और भागफल कितना हो जाएगा दो और शेषफल कितना हो जाएगा दो सौ तीस। और लिखोगे कि अभी भी शेषफल जीरो नहीं आया, कहाँ आया, नहीं ना आया। फिर लिखोगे अब दो सौ तीस का भाग किस में दोगे, सात सौ तेरह में, तो भागफल कितना और भाग कितना बार जाएगी, तीन बार, तो जीरो में तीन को गुणा करोगे तो जीरो और तीन तो लिखे नौ और तीन दूनी के छः सौ नब्बे, तो यहाँ से बचेगा तीन, हासिल लगा तो ग्यारह, ग्यारह में से नौ गया तो दो, कैंसिल, मतलब तेईस। अब इतना में लगाओगे तो यहाँ पे भाजक क्या हो जाएगा सात सौ तेरह, सात सौ तेरह बराबर भाजक क्या हो जाएगा दो सौ तीस गुणे भागफल कितना हो जाएगा तीन, धन शेषफल कितना तेईस, और लिखोगे आर जो अभी जीरो के बराबर नहीं आया है, सिंपल। इसके बाद फिर आप तेईस का भाग किस में दोगे, दो सौ तीस बार में दोगे, ठीक है, तेईस का भाग किस में दोगे, दो सौ तीस में, तो तेईस दाम में दो सौ तीस होता है, तो कट गया पूरा, कट गया, जीरो आ गया शेषफल। तब यहाँ पर लिखेंगे भाज्य क्या हमारा दो सौ तीस बराबर भाजक क्या है तेईस और गुणे भागफल कितना है दस, शेषफल आ गया जीरो। अब शेषफल जीरो आ गया तो आप लिख दोगे कि यार जो है जीरो के बराबर आ गया, तो जिससे भाग देने पे शेषफल जीरो आ जाता है वही तो आपका एच सी एफ कहलाता है। तो आप लिखोगे लास्ट में यहाँ पे कि इसलिए सोलह सौ छप्पन एंड चार हज़ार पच्चीस जो संख्या है इनका जो एच सी एफ आएगा, एच सी एफ वो आ जाएगा हमारा कितना, तेईस, ये हो जाएगा आंसर। तो देखिए इस तरह दो संख्याओं देखिए आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेय के द्वारा एच सी एफ ज्ञात करवाएगा और जो कि आप आसानी से ज्ञात भी कर पाओगे इसको। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर तेरह क्लियर हो गया होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए very very most important NCERT का प्रश्न होता है, बोर्ड एग्जाम में आना फिक्स है इन प्रश्नों का, ठीक है। लिखा है कि दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक दो एम के रूप का होता है तथा प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक दो एम प्लस एक के रूप का होता है, जहाँ एम कोई क्या है यहाँ पे पूर्णांक है, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी आइए इन प्रश्नों को हम लोग करते हैं, कैसे किया जाता है मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। कह रहा है कि दर्शाना है आपको, सिद्ध करना है कि प्रत्येक धनात्मक जो समपूर्णांक होता है वो दो एम के रूप का होता है तथा प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक को दो एम प्लस एक के रूप का होता है। तो देखिए ऐसे प्रश्नों को हम लोग हल कैसे करते हैं। हम लोग लिखेंगे कि माना ए कोई धनात्मक समपूर्णांक मान लेंगे, माना ए कोई धनात्मक समपूर्णांक है, धनात्मक समपूर्णांक है। हमने किसको मान लिया, ए को। ए को मैंने माना कि ए कोई धनात्मक समपूर्णांक है, ठीक है, तथा बी बराबर हम मानेंगे दो, बी मतलब कि भाजक, ठीक है, बी बराबर क्या भाजक, बी को मैंने दो मान लिया क्योंकि दो सिद्ध करना है, दो एम, दो एम प्लस एक रूप का बनाना था, दो मान लेंगे, दो एम है, अगर यहीं तीन एम होता तो बी बराबर तीन मानते, ठीक है। तब इतना हो गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तब हम क्या करेंगे, दो, बी बराबर दो हो गया, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे तब यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, तो इतना मानने के बाद हम लोग लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, प्रमेयिका से। देखिए एक लाइन बोला था यहाँ पे कि चाहे एम कोई क्या होना चाहिए, पूर्णांक होना चाहिए, तो एम पूर्णांक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पूर्णांक है तो पूर्णांक है तो जाहिर सी बात है कि एम जो होगा वो या तो जीरो होगा या तो जीरो से बड़ा होगा, ठीक है, ये बात तो फिक्स रखिए यहाँ पे। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या लिख दोगे आप, ए बराबर दो एम प्लस आर, मतलब ए बराबर मतलब भाजक बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस आर, इस रूप में यहाँ पे लिख दोगे, ए बराबर दो एम प्लस आर. और लिखोगे यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको कि जो जहाँ आर जो है वो क्या है, जीरो है, आर जो है वो एक है, ठीक है, आर या तो जीरो है, आर तो एक है, क्योंकि देखिए बी बराबर क्या होता है दो, मतलब कि भाजक क्या आपका दो, तो शेषफल जो होता है या तो जीरो आएगा तो शेषफल एक आएगा, भाजक तो आएगा नहीं क्योंकि भाजक से हमेशा छोटा होता है, तो शेषफल या तो जीरो आएगा तो ये एक आएगा, ये तो बात फिक्स आप रखिए, ठीक है। इसलिए ए बराबर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थी दो एम, अगर शेषफल में जीरो लूँगा तो ये बराबर क्या हो जाएगा दो एम, अगर यही शेषफल अगर मैं एक लेता हूँ तो ये क्या हो जाएगा दो एम प्लस एक आ जाएगा। अगर शेषफल जीरो बचता है तो उसको लिखेंगे हम ए बराबर दो एम, शेषफल एक बचता है तो दो एम बराबर एक, इसी तरह लिखा जाता है भाजक बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। तो ये दो मान निकल गया, एक का संभव मान दो निकल गया यहाँ पे, ठीक है। अब दो मान निकल गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अब आपको करना है कि ए का दो मान निकल गया और दो मान क्या है, ए बराबर दो एम, तो ए तो आपका समधन पूर्णांक निकल गया और ए आपका क्या है, विषम धन पूर्णांक हो गया। मतलब इसे यह निष्कर्ष निकल गया कि ए बराबर दो एम है, ए बराबर दो एम है, पहला ए बराबर दो एम है तो यह एक समपूर्णांक है, समपूर्णांक है नहीं क्योंकि दो फैक्टर है, इसका गुणनखंड है तो समपूर्णांक तो होगा ही, तो यह एक क्या है, समपूर्णांक है, क्या है, समपूर्णांक है। साथ ही साथ ही एक धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक है कि नहीं, बिल्कुल धनात्मक पूर्णांक है। साथ ही ये क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है, धनात्मक पूर्णांक या तो सम हो सकता है, या तो सम हो सकता है या तो विषम हो सकता है, या तो सम हो सकता है या तो क्या हो सकता है, विषम हो सकता है, या तो सम हो सकता है या तो विषम, ये लिखना पड़ेगा, ठीक है, विषम। इसलिए निष्कर्ष देखिए लिखा है क्या, ए बराबर दो एम, यह तो एक सम पूर्णांक है, बिल्कुल सम पूर्णांक है क्योंकि सम संख्या दो यहाँ पे क्या फैक्टर है, साथ ही एक धनात्मक पूर्णांक है, तो धनात्मक पूर्णांक है तो जाहिर सी बात है या तो सम होगा या तो विषम, क्योंकि धनात्मक पूर्णांक यही होता है, या तो सम होगा या तो विषम होगा, ठीक है। इसलिए यहाँ से निष्कर्ष टोटल निकलेगा, इसलिए कोई भी धनात्मक, कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक, विषम पूर्णांक, कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक किस रूप का होगा, दो एम प्लस एक के रूप का होगा, एक के रूप का होगा। और कोई भी सम धन पूर्णांक किस रूप का होगा, तो दो एम के रूप का होगा, और कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक दो एम प्लस एक के रूप का होगा। और ये आपका हल हो गया। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं जो कि थोड़ी थ्योरेटिकल होते हैं, लेकिन कुछ नहीं होता है, आराम से कर पाओगे इस प्रश्न, इस तरह के प्रश्न, ठीक है। तो प्रश्न नंबर फोर्टीन क्लियर हो गया ना, तो चलिए आगे बढ़ेंगे हम प्रश्न नंबर फिफ्टीन की तरफ। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थी, ये प्रश्न देखिए, प्रश्न थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है, थोड़ा सा बस थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें कुछ नहीं है। कह रहा है कि बिना वास्तविक विभाजन किए दिखाइए कि परिमेय संख्या इकतीस बटे दो पे पावर तीन गुणे पाँच पे पावर तीन का दशमलव जो प्रसार है वो शांत है, और इसको दशमलव के रूप में लिखना। तो इसमें दो दो चीज़ें बताना है, एक तो बताना है कि जो ये परिमेय संख्या है यह शांत है, और ये भी बताना है कि इसको दशमलव रूप में कैसे लिखना है, ठीक है। तो सिंपल मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सिंपल एक चीज़ जानते हो कि पूरा निकाल के दे चुका है हमको, इकतीस बटे लिखा है दो पे पावर तीन गुणे पाँच पे पावर तीन। हम चेक करते हैं कि इसको हर को, हर अगर हमारा दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन का होता है तो शांत होता है। देखिए दो पे पावर एम, जहाँ एम बराबर तीन आ गया है और एन बराबर कितना आया है, एन बराबर भी तीन आ गया है, ठीक है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थी देखिए यहाँ पे दो दिया है, इसको आप सही कर लो क्वेश्चन में, ठीक है, क्वेश्चन में सही कर लेना। दो पे पावर यहाँ पे कितना है, दो है, दो पे पावर दो है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ दो पे पावर दो कर देना, मतलब एन एम बराबर दो है और एन बराबर तीन, तो क्या फ़र्क पड़ता है, एन एम का वैल्यू दो आ गया, एन का वैल्यू तीन हो गया, तो मतलब यह क्या है आपका शांत है, क्योंकि यह दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन के रूप का है, तो ये तो हो गया का आपका शांत।
शांत है, क्या है, शांत है। अब शांत है तो इसको हमें दशमलव रूप में लिखना है, तो दशमलव रूप में कैसे लिखोगे, दिया है आपका इकतीस बटे दो पे पावर दो गुणे पाँच पे पावर तीन दे रखा है, तो आप इसको क्या लिख दोगे, इकतीस बटे यहाँ पे दो पे पावर दो है और पाँच पे पावर तीन है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अब हमें करना पड़ेगा कि इस दो पे पावर तीन बना देते तो काम बन जाता, इसको भी तो हो जाएगा दो पे पावर दो गुणे दो इंटू पाँच पे पावर तीन। मैंने दो का गुणा कर दिया, दो का गुणा नीचे किया तो दो का गुणा ऊपर भी करना पड़ेगा, इसलिए दो पे दो का गुणा किया हूँ कि दो पे पावर एक छिपा होता है और यहाँ से आपका क्या बन जाएगा, एक फार्मूला होता है कि ए पे पावर एम गुणे ए पे पावर एन, जब आधार दोनों सेम होते हैं तो घातें जुड़ जाती हैं, तो दो यहाँ पे भी है दो यहाँ पे भी, तो आधार आपका सेम है तो घातें जुड़ जाएंगी, तो दो और एक तीन हो जाएगा इंटू पाँच पे पावर तीन, मतलब ये बन जाएगा कि इकतीस गुणे दो और नीचे बन जाएगा दो पे पावर तीन गुणे पाँच पे पावर तीन, तो बन जाएगा आपका इकतीस गुणे दो। देखिए एक फार्मूला होता है कि अगर ए पे पावर बी है गुणे बी पे पावर भी बी है तो आप लिख सकते हो कि ए गुणे बी पे पावर बी, इस तरह लिख सकते हो। तो हो जाएगा दो गुणे पाँच, घात से में तो घात को पूरा यहाँ पे लिख देंगे, तो हो जाएगा कितना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इकतीस गुणे दो और हो जाएगा पाँच दूनी के दस पे पावर तीन, तो ऊपर गुणा कर दीजिए, इकतीस दूनी के कितना होता है बासठ, और ये हो जाएगा दस पे पावर तीन का मतलब एक हज़ार, ठीक है एक हज़ार। अब इसको भाग दोगे तो कितना हो जाएगा zero point zero six two, तो देखिए दशमलव रूप में भी ये हो गया सिंपल, तो दशमलव रूप में भी हो गया और ये शांत भी है। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं जो कि आसान होते हैं, आप क्लियरली इसको समझ पाओगे और कर पाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्लियर हो गया ना, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ बढ़ चलते हैं, उसको देखते हैं। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिए यह प्रश्न वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे तो किसी कीमत पे आपको तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। कि सिद्ध कीजिए कि करणी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, तो करणी में पाँच एक अपरिमेय संख्या है, करणी में तीन प्लस दो बहुत सारे आते हैं, लेकिन एक बता देता हूँ उसी के आधार पर आपको सारा कर लेना है। कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि करणी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, तो आइए बताते हैं किस प्रकार सिद्ध किया जाता है। तो देखिए इसे सिद्ध करते हैं कि सिद्ध कीजिए करणी में तीन एक अपरिमेय संख्या है, तो इसे लिखेंगे हम लोग। अगर करना है आपको कि करणी में तीन एक अपरिमेय संख्या था, हमें मानना पड़ेगा कि ये क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। तो लिखेंगे हल में कि माना करणी में तीन एक क्या है, परिमेय संख्या है, करणी में तीन एक क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है, संख्या है जो दिए गए के क्या है, विपरीत है, जो दिए गए के क्या है, विपरीत है, जो दिए गए के क्या है, विपरीत है। विपरीत है कि नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे अपरिमेय है और मैंने यहाँ पे परिमेय मानना हूँ, तो माना करणी में तीन एक परिमेय संख्या जो कि दिए गए के क्या है, विपरीत है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों करणी में तीन जब आपका परिमेय संख्या होगा तो जाहिर सी बात है कि आपका यह ए बाई बी के रूप में होगा, मतलब अंश बटे हर के रूप में होगा, तभी आपका परिमेय कह रहा है। तो करणी में तीन जो है ए बाई बी के रूप में हो जाएगा, और ए बाई बी में क्या होगा कि जहाँ ए और बी जो है, ए और बी वो आपका क्या है, सअभाज्य पूर्णांक है। सअभाज्य पूर्णांक, सअभाज्य क्या है, पूर्णांक है। सअभाज्य पूर्णांक मतलब इसका एच सी एफ एक आएगा और बी जो है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। यही कंडीशन आपको परिमेय संख्या को दर्शाता है कि ए और बी क्या है, सअभाज्य पूर्णांक है और बी जो है जीरो नहीं होना चाहिए, तभी तो परिमेय संख्या होगी। और सभाज्य का मतलब कि इन दोनों का जो एच सी एफ एक आना चाहिए, मतलब एक के अलावा कोई भी अभाज्य गुणनखंड इन दोनों का नहीं होना चाहिए, तभी ये परिमेय कहलाएगा, अन्यथा अपरिमेय कहलाने लगेगा। ठीक है, तो चलिए कर्ण में तीन बराबर है बाई बी। अब यहाँ तक क्लियर, एक काम कर सकते हो, ए की वैल्यू निकाल सकते हो, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, देखिए बी का गुणा इसमें हो जाएगा तो हो जाएगा करणी में तीन बी, करणी में तीन बी बराबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ठीक है, होगा ना ए बराबर करणी में तीन बी। अब क्या करना है, दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए, दोनों तरफ क्या करने पे, वर्ग करने पे, दोनों तरफ वर्ग करने पे। अब दोनों तरफ वर्ग करोगे तो ये हो जाएगा करणी में तीन बी का होल स्क्वायर और बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर। तो करणी में तीन का स्क्वायर करोगे तो तीन, अब बी का स्क्वायर करोगे तो बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। ठीक है, तो एक चीज़ देखिए यहाँ पे बी स्क्वायर बराबर निकालोगे, बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बटे में तीन। एक चीज़ देख पा रहे हो कि ए स्क्वायर जो है तीन से विभाजित हो रहा है, यहाँ पे ए स्क्वायर तीन से क्या है, विभाज्य है। तब ए स्क्वायर तीन से विभाज्य है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तो आप ये भी कह सकते हो कि जो ए होगा वो भी तीन से विभाजित होगा, बिल्कुल बिल्कुल होगा। जब उसका वर्ग विभाजित हो रहा है तो संख्या विभाजित नहीं होगी, बिल्कुल होगी। ठीक है, आप कह सकते हो कि ये बराबर तीन विभाजित होगा। ठीक है, अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों इसलिए ये जो है तीन से विभाजित होगा, इसे आप कथन ए मान लो, बाद में काम देगा। ठीक है, इसके बाद आप मानोगे ए बराबर पाँच एम। आप कहोगे कि ए बराबर पाँच एम कहाँ, अरे पाँच एम कह रहे हैं, तीन है ना, तीन सिद्ध करना है, ए बराबर तीन एम, ए बराबर क्या करोगे तीन एम, ए बराबर तीन एम मान लोगे तो अब एम कहाँ से बारी आ गई, तो एम एक क्या है, पूर्णांक है, हम एक पूर्णांक मानेंगे इसे सॉल्व करने के लिए। तो ए बराबर हमने क्या मान लिया, तीन एम। ठीक है, फिर हम लोग लिखेंगे कि ए बराबर तीन एम, ए बराबर तीन एम, इसे समीकरण आप एक मान लीजिए, इसे समीकरण आप एक माने हैं, तो हम लोग लिखेंगे ए बराबर तीन एम समीकरण एक में रखने पर, वो जो समीकरण आपको दिखाई दे रहा है उसी में रखेंगे, ए बराबर तीन एम समीकरण एक में रखने पे, एक में रखने पे तो रख दीजिए उसी में। तो ये समीकरण एक क्या है, करणी में तीन बी का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, यही ना है। ठीक है, तो समीकरण एक आपका यह है, तो चलिए रख लेते हैं। करणी में आ गया क्या है, तो करणी में तो इसको समीकरण एक मत मत मानिए, इसको मान लीजिए क्योंकि सिंपल होगा। ठीक है, इसे मान लेंगे तो करणी हटी रहेगी तो आप सॉल्व करने में भी आसान होगा, उसे मानेंगे तो हल हो जाएगा, लेकिन करणी में आपको थोड़ा कैलकुलेशन हार्ड हो जाएगा, तो इसको छोड़ दीजिए, इसको समीकरण एक मान लीजिए, सिंपल रहेगा। तो समीकरण एक इसको माने हैं किसको, तीन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर को, इससे आपका कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। तो जहाँ पे भी ए वहाँ पे तीन एम रख दीजिए सिंपल, तो हो जाएगा तीन बी स्क्वायर बराबर ए है ना, एक जगह हम तीन एम का स्क्वायर कर देंगे क्योंकि ए बराबर तीन एम रखना है, तो हो जाएगा तीन बी स्क्वायर बराबर तीन का वर्ग करोगे तो नौ एम स्क्वायर सिंपल, तो तीन से कटाओगे तो तीन तरीके नौ, मतलब बी स्क्वायर बराबर क्या जाएगा तीन एम स्क्वायर, ठीक है क्लियर। तो यहाँ से अब किसकी वैल्यू निकल जाएगी, बी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से अगर एम स्क्वायर की वैल्यू निकालूँ एम स्क्वायर की, तो क्या हो जाएगा बी स्क्वायर बटे तीन, ठीक है, क्या हो जाएगा बी स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा तीन। तो एक चीज़ देख रहे हैं बी स्क्वायर बटे तीन जो है इसमें आप कह सकते हो कि जो बी स्क्वायर है वो तीन से क्या है विभाज्य है, बी स्क्वायर तीन से क्या है विभाज्य है। तब बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो इसलिए आप कह सकते हो कि बी भी तीन से विभाजित होगा, बी तीन से विभाजित होगा, होगा कि नहीं, जैसे वहाँ पे हो रहा था शुरू में आप लोग यहाँ देखें ना कि जब ए स्क्वायर तीन से विभाजित है तो ए तीन से विभाजित होगा, तो बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो बी भी तीन से विभाजित होगा। तो एक बात चीज़ यहाँ पे ध्यान नोटिस करने वाली बात एक चीज़ देख रहे हैं आप लोग कि ए और बी जो दोनों तीन से विभाजित हो गया। मैंने शुरू में क्या माना था कि करड़ी में तीन एक क्या है परिमेय संख्या है, तो करड़ी में तीन एक परिमेय संख्या है और ए और बी मैंने माना था कि ए और बी जो है वो क्या होना चाहिए आपका सअभाज्य होना चाहिए, सअभाज्य होगा तभी जाके ये आपका परिमेय होगा। और सअभाज्य संख्या मतलब कि इन दोनों का गुणनफल एक होना चाहिए, मतलब कि सिर्फ ये एक से कटना चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो देख रहा हूँ कि ए तीन से भी कट जा रहा है, बी भी तीन से कट जा रहा है, तो बताइए कि एक के अलावा तो तीन इनका अभाज्य गुणनखंड आ गया, तब ये परिमेय संख्या कभी कहलाएगा कभी नहीं कहलाएगा, क्योंकि एक से कटता तो कहलाता है, लेकिन तीन से भी कट रहा है तो इसलिए आपका क्या कहलाएगा परिमेय संख्या नहीं कहलाएगा, ठीक है। तो आप लोग लिखोगे यहाँ पे कि ए तथा बी, ए तथा बी का एक उभयनिष्ठ गुणनखंड, ए तथा बी का एक उभयनिष्ठ गुणनखंड तीन है, क्योंकि तीन से कट रहा है, ठीक है। और ए तथा बी सअभाज्य, सअभाज्य है, सअभाज्य है, इसलिए तब ए भी सअभाज्य संख्या है और यह तीन से कट रहा है तो जाहिर सी बात है कि तब तो ये परिमेय संख्या होगा नहीं, तब ये परिमेय संख्या नहीं होगा तो करड़ी में तीन भी परिमेय संख्या नहीं होगा, तो इसलिए करड़ी में तीन एक परिमेय संख्या नहीं होगी, परिमेय संख्या नहीं होगी। इसलिए नहीं होगी क्योंकि जब इसके ए बाई बी तीन से कट रहा है अब परिमेय संख्या नहीं हो रहा तो ये खाक होगा कुछ नहीं होगा, तो करड़ी में तीन एक परिमेय संख्या नहीं होगी, तब नहीं होगी तो क्या होगा, इसलिए करड़ी में तीन एक क्या है अपरिमेय संख्या होगा, और यही हमको सिद्ध करने के लिए बोला था।
तो भाई नहीं दिखाई दे रहा है क्या? हाँ, अपरिमेय संख्या होगी, तो कर्ण में तीन एक अपरिमेय संख्या होगी। यही सिद्ध करने के लिए बोला था, देखिए यहाँ पे सिद्ध हो गया। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन अच्छे तरीके से, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है, तो इसको अच्छे तरीके से आपको लगा लेना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया ना, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यहाँ तक क्लियर हो गया, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ, और उसको देखेंगे। चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, देखिए यह प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, कह रहा है कि बिना लंबी विभाजन प्र, प्र, प्रक्रिया किए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार शांत होगा या अशांत होगा। दो क्वेश्चन दिया, दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करके बताना है कि इनका जो दशमलव प्रसार होगा वह शांत होगा या अशांत होगा। तो सिंपल है, पहला पार्ट को सॉल्व कर लेते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों। दिया है तेरह बटे इकतीस सौ पच्चीस। शांत और अशांत देखने के लिए सिर्फ हमको हर की जरूरत होती है यहाँ पे, ठीक है। हर आपका इकतीस सौ पच्चीस है, इसका आप निकालोगे, अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ोगे इसके, तो सबसे पहले पाँच से कटाओगे तो पाँच छः के तीस और पाँच दूनी के दस और पचास पच्चीस, ठीक है। पाँच से कटाओगे तो पाँच कम पाँच, पाँच दूनी के दस, पचास पच्चीस, एक सौ पच्चीस बार में कटेगा। फिर पाँच से कटाओगे तो पाँच दूनी के दस, पचास पच्चीस, पच्चीस बार में कट जाएगा। फिर पाँच घटाओगे तो पचास पच्चीस, फिर पाँच घटाओगे तो एक बार में कट जाएगा, ठीक है। मतलब कि तेरह बटे एक दो तीन चार पाँच, पाँच पे पावर पाँच लिख सकते हो। तो तेरह बटे पाँच पे पावर पाँच शांत या अशांतवर्ती कब होता है? शांत कब होता है? जब हमारा हर दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन का होता है तभी वो शांत होता है। तो पाँच पे पावर एन ये तो है, लेकिन दो पे पावर एम नहीं है, तो दो पे पावर एम नहीं है तो लिख सकते हैं इसको दो पे पावर जीरो। दो पे पावर जीरो का मतलब होता है दो पे पावर एम, और दो पे पावर जीरो का मतलब एक होता है। किसी भी संख्या पे पावर जीरो लगाओ तो एक, तो क्या फ़र्क पड़ता है? कुछ नहीं, मान में फ़र्क पड़ेगा और काम भी बन जाएगा। तो इसे हम दो पे पावर जीरो लिख सकते हैं। तो दो पे पावर जीरो मैंने लिख लिया तो ये तो बन गया आपका। यहाँ एम बराबर कितना आ गया? जीरो, और एन बराबर पाँच आ गया, मतलब बिल्कुल यह शांत होगा। क्या होगा? शांत आवर्ती होगा। तो फर्स्ट पार्ट तो आपका सॉल्व हो गया कि क्या होगा? शांत आवर्ती होगा। इसी तरह सेकेंड पार्ट आप देखिए सॉल्व कीजिए। उनतीस बटे कितना है? तीन सौ तिरालीस। हमें हर देखना है, हर आपका तीन सौ तिरालीस, तीन सौ तिरालीस का आप क्या लोगे? एलसीएम लोगे। तो तीन सौ तिरालीस का एलसीएम लोगे तो कितना आएगा? सात से कटेगा, कितना हो जाएगा? सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस कितना बच जाएगा? तिरसठ, सात नंबर तिरसठ, फिर सात कटाओगे सात सात उनचास, फिर सात एकम सात, मतलब कि आप उनतीस बटे क्या लिख दोगे? सात तीन बार है, मतलब सात पे पावर तीन लिख दोगे। तो आपका शांतवर्ती तभी होगा जब दो पे पावर एम गुणे पाँच पे पावर एन, लेकिन यहाँ पे तो सात सात आ गया, तो सात आ गया तो जाहिर सी बात है कि क्या होगा? अशांत आवर्ती होगा।
क्या होगा? अशांत आवर्ती होगा। तो इस प्रकार मेरे प्यारे विद्यार्थी अभी सॉल्व हो गया। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं है कि जो आप सॉल्व कर पाओगे, इतने ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसके अलावा एक भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा नहीं आएगा। बोर्ड एग्जाम में एक भी क्वेश्चन छोड़ के आने वाला नहीं, ये वादा है मेरा आपसे, ठीक है। आपका 95% स्कोर क्लियर हो गया ये चैप्टर, ठीक है। तो बताइए वीडियो आपको कैसी लगी है, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।